Welcome to latest tech. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ Xiaomi के जो लेटेस्ट ड्राइवर हैं वो आपने कैसे इंस्टॉल करने हैं, और डाउनलोड का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। पहले आप देख लीजिएगा इंस्ट्रक्शन, आपको क्या-क्या ध्यान में रखना और कैसे इंस्टॉल करने हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, जो आपको नीचे लिंक मिलेगा आपने उसे डाउनलोड कर लेना है जिप फाइल को। ज़्यादा बड़ा नहीं है, दस एम बी का। ये लेटेस्ट ड्राइवर है Xiaomi के, सभी मॉडल्स में जो है वो ये काम करेंगे जितने भी क्वालकॉम है। तो दोस्तों सबसे पहले आपने जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको Qualcomm USB driver 1.0 दिखेगा इसमें, ठीक है। ये ऑफिशियल ड्राइवर है क्वालकॉम के, जो भी Xiaomi का फ़ोन होगा उसमें ये आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपने इन्हें ओपन करना है एंड then यहाँ पे नेक्स्ट करना है। तो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि नेक्स्ट आपको क्या करना पड़ेगा।
दोस्तों ये जो क्वालकॉम के ड्राइवर हैं इन्हें आप रेडमी के अलावा दूसरे फ़ोन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आएगी ये आपको मैनुअली अपडेट करने पड़ेंगे। माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टी में जाना, प्रॉपर्टीज़ में जाना, उसके बाद डिवाइस मैनेजर में, वहाँ से आप इन्हें मैनुअली अपडेट कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है।
दोस्तों यहाँ पे जब आप नेक्स्ट करेंगे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर मांगेगा, आपने उसे यस कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, ठीक है। ये विंडो के 32 bit and 64 bit दोनों में काम करेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बता दूँ, अगर आपके सिस्टम में ओल्ड ड्राइवर, कोई भी पुराना ड्राइवर क्वालकॉम का आपने इंस्टॉल किया हुआ तो आप उसे सबसे पहले अनइंस्टॉल कर लीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ यहाँ पे आपको कहाँ से अनइंस्टॉल करना है। आपने प्रोग्राम्स में जाना, अनइंस्टॉल में जाना और यहाँ पे चेक कर लेना है। अगर आपको क्वालकॉम के ड्राइवर ऑलरेडी इंस्टॉल है तो आपने पहले उन्हें अनइंस्टॉल कर देना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इसे नेक्स्ट करना है, ठीक है, नेक्स्ट करना है, फिर यहाँ से एक्सेप्ट करके इसे नेक्स्ट कर देना। थोड़ा इंस्टॉलेशन यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा और आपके जो ड्राइवर हैं वो इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएंगे। तो दोस्तों ये लेटेस्ट वर्जन ड्राइवर हैं Xiaomi के, ऑफिशियल हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, फिर कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स की प्रॉब्लम आ रही थी क्वालकॉम के ड्राइवर में, तो ये दोस्तों मैंने ऑफिशियल ड्राइवर आपके लिए लेके आऊँ, ये वर्किंग हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। आपको कोई भी अगर दिक्कत आती है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी ये भी बताइएगा, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप लिख सकते हैं, मैं उस पर भी जल्दी वीडियो बना के लाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कीजिएगा, हमारी न्यू अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। So guys thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।